बहुत सारी किचन से रिलेटेड प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए, समय और धन की बचत करने के लिए, साथ ही आपके खाने को बहुत ही टेस्टी बनाने के लिए आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ बहुत ही useful kitchen tips and tricks. Tip number one, ये मेरी टिप है सूखी साबुत लाल मिर्च के बारे में। देखिए, इन लाल मिर्च का इस्तेमाल हम तड़का वगैरह लगाने में करते हैं और चिली फ्लेक्स वगैरह बनाने में और बहुत सी रेसिपीज़ में इनका इस्तेमाल हम करते हैं। लेकिन जब हम इन्हें स्टोर करके रखते हैं तो इनके लिए हमें एक बड़ा बॉक्स चाहिए होता है। एक बड़े कंटेनर में इन्हें रखना पड़ता है क्योंकि ये काफ़ी स्पेस लेती हैं। लेकिन देखिए, आज आपको टिप बता रही हूँ जिससे आप छोटे कंटेनर में बहुत सारी ये लाल मिर्च को स्टोर करके रख सकते हैं। देखिए, आपको क्या करना है, ये जो लाल मिर्च है इन्हें कट कर लेना है या फिर इन्हें तोड़ लेना है हाथ से। तो यहाँ पर मैंने इन्हें इस तरह कट कर लिया है। अब देखिए, ये जो लाल मिर्च है इन्हें स्टोर करने के लिए ये मैंने एक छोटा सा कंटेनर लिया है। अब इन सारी कटी हुई लाल मिर्च को मैं इस कंटेनर में डाल दूंगी और इस छोटे से ही कंटेनर में ये सारी मिर्च आ जाएंगी। आपको कोई भी बड़ा कंटेनर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, हमने इन्हें दबा दिया और अभी इसमें काफ़ी सारा स्पेस बचा है। तो इस तरह कट करके इन्हें छोटे बॉक्स में आप आसानी से स्टोर कर सकते हैं। अब आप इन्हें तड़का, चटनी या चिली फ्लेक्स किसी भी काम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। टिप नंबर टू, ये मेरी टिप है नींबू के बारे में। देखिए, नींबू का इस्तेमाल हमारे किचन में बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हम नींबू को कट करके आधा नींबू इस्तेमाल कर लेते हैं और आधा नींबू फ्रिज में रख देते हैं और ये कुछ इस तरीके से हार्ड हो जाता है, सूख जाता है। तो अब बचा हुआ नींबू बिल्कुल भी हार्ड ना हो, सूखे ना, तो इसके लिए मैं टिप शेयर कर रही हूँ। देखिए, ये मैंने नींबू कट किया है, आधा नींबू का रस हम इस्तेमाल कर लेंगे और जो बचा हुआ नींबू है उसे कैसे रखेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, मैंने आधा नींबू के रस को इस्तेमाल कर लिया है, लेकिन ये जो बचा हुआ नींबू है इसे बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने देना है। इसे कैसे रखेंगे वो देखिए। जो नींबू है हमने इसका रस तो इस्तेमाल कर लिया, लेकिन इसका जो छिलका बचा है उस छिलके को इसी के ऊपर हम इस तरीके से लगाएंगे और इसमें एक टूथपिक लगा देंगे इस तरह, दोनों को एक साथ अटैच कर दें और बस। अब आप इसे फ्रिज में रखिए, ये नींबू बिल्कुल नहीं सूखेगा, बिल्कुल भी हार्ड नहीं होगा। तो ये टिप ज़रूर फॉलो करें। टिप नंबर थ्री, ये मेरी टिप है छोले और राजमा के बारे में। देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि हम छोले या राजमा भिगोना भूल जाते हैं और अब हमें ये छोले बनाने हैं, तो अब हम क्या करें, इन्हें कैसे फुलाएं, कैसे भिगोएं। तो देखिए, इसके लिए टिप शेयर कर रही हूँ। एक घंटे में ही आपके छोले बहुत ही अच्छे से फूल के तैयार हो जाएंगे। आपको छोले लेने हैं और इन्हें कैसरोल में डालना है। जो चपाती रखने वाला आपका कैसरोल होता है ना, उसमें आपको इन्हें डाल देना है। अच्छी तरीके से दो तीन बार इन्हें वॉश कर लेना है पानी डालकर। तो यहाँ पर अच्छे से इन्हें वॉश कर लेते हैं। अब इस पानी को फेंक देते हैं, दो तीन बार इन्हें और धो लेते हैं। तो यहाँ पर हमने ये जो छोले हैं अच्छी तरह धो के साफ़ कर लिए। अब आपको क्या करना है, आपको लेना है गर्म पानी। पानी एकदम तेज़ गर्म लेना है आपको। तो इसमें हम तेज़ गर्म पानी डाल देंगे।
ये देखिए, पानी इतना तेज़ गर्म है कि इससे धुआँ निकल रहा है। तो पानी हमने डाल दिया। अब आपको क्या करना है, आपको इसमें डालना है बेकिंग सोडा, यानी कि मीठा सोडा, जिसे खाने वाला सोडा भी बोला जाता है। तो ये एक चौथाई चम्मच मैंने बेकिंग सोडा डाल दिया। इसे अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। बस अब आप कैसरोल का ढक्कन बंद कर दें और एक घंटे के लिए इन्हें ऐसे ही छोड़ें और एक घंटे बाद मैं अब आपको दिखाऊंगी। ये देखिए, एक घंटे बाद ये जो छोले हैं बहुत ही अच्छी तरीके से फूल कर तैयार हो गए हैं। ये देखिए, कोई कह ही नहीं सकता कि ये छोले हमने एक घंटे पहले भिगोए हैं। बहुत ही बढ़िया तरीके से छोले तैयार हो गए हैं। तो आप भी अपने घर पर इसी तरीके से छोले भिगो सकते हैं आसानी से। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये भीग कर तैयार हो जाते हैं। तो जब भी छोले भिगोना भूल जाए तो इसी तरह आप आसानी से छोले भिगोएं और उन्हें फिर कुक करें।
Tip number four.
ये मेरी टिप है कंटेनर के बारे में। कभी-कभी हम इस तरह के कंटेनर में अचार या कोई ऐसा सामान स्टोर कर लेते हैं जो सामान ख़त्म हो जाता है लेकिन उसकी स्मेल कंटेनर से नहीं जाती। तो सबसे पहले तो आपको कंटेनर को डिटर्जेंट या सोप से धोकर साफ़ कर लेना है और उसके बाद आपको इसमें डालना है आधा चम्मच बेकिंग सोडा। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ डिश वॉश जेल। आप चाहें तो कोई डिटर्जेंट भी इसमें डाल सकते हैं। और अब आपको इसमें डाल देना है आधा नींबू का रस। तो ये हमने नींबू डाल दिया और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी यहाँ पर मैं कोई गर्म या ठंडा नहीं ले रही हूँ, नॉर्मल वाटर लिया है मैंने। तो ये पानी डाल दिया। बस अब हम डब्बे का ढक्कन बंद करेंगे और एक बार इसे अच्छी तरीके से हम शेक कर लेंगे। तो इस तरीके से इसे अच्छे से एक बार शेक कर लें। अब आप क्या करें, इसका ढक्कन खोलकर इसमें पानी भर दें, इसे पूरा पानी से भर दें और फिर ढक्कन बंद करके इसे पूरी रात के लिए ऐसे ही छोड़ दें। और आप सुबह इस पानी को फेंक कर अच्छी तरीके से इसे एक दो बार धो लें। आप देखेंगे कि डब्बे से स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो आपके घर में जो भी कंटेनर है जिनसे स्मेल आ रही है तो उन्हें इस तरह साफ़ करें। ऐसा लगेगा ही नहीं कि कभी आपने इसमें कुछ स्टोर किया था, बिल्कुल स्मेल ख़त्म हो जाएगी।
Tip number five.
ये मेरी टिप आपको बेहद पसंद आने वाली है। देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है कि अचानक से हमारा कुछ अच्छा चटपटा टेस्टी चाट वगैरह खाने का मन करता है। तो देखिए, आपके साथ एक बहुत ही अच्छी टिक्की चाट की recipe शेयर कर रही हूँ। इसके लिए आपको आलू वगैरह कुछ भी नहीं उबालने हैं। फटाफट से आपको कच्चे आलू लेने हैं। कच्चे आलू हमारे घर में होते ही हैं, बस इन्हें आपको छील लेना है। ये देखिए, हमने आलू छील लिए। बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसानी से टेस्टी क्रिस्पी ये चाट आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। नॉर्मली जो आप उबले हुए आलू से टिक्की चाट बनाते हैं वो इतनी ज़्यादा क्रिस्पी नहीं होती जितनी ये कच्चे आलू की बनी हुई टिक्कियाँ होती हैं। तो यहाँ पर आलू को छीलने के बाद ये मैंने एक बोल में लिया है पानी और इसमें आपको आलू को घिस लेना है। ये जो कच्चे आलू हैं इन्हें हम घिस रहे हैं। ये देखिए, पानी में घिसने से ये काले नहीं होंगे, इसलिए मैं इन्हें पानी में घिस रही हूँ।
तो दोनों ही आलूओं को आपको घिस के तैयार कर लेना है। फटाफट से जब भी आपका कुछ अच्छा ये चाट खाने का मन कर रहा है तो तुरंत ही आप इस तरीके की चाट आसानी से घर में बना सकते हैं। बिल्कुल भी इसमें समय नहीं लगता है और कोई आलू वगैरह उबालने का कोई झंझट नहीं है। बहुत ही आसानी से ये चाट बन के तैयार हो जाती है। तो देखिए हमने दोनों आलूओं को घिस लिया है। अब आपको क्या करना है, ये जो आलू के लच्छे हैं इन्हें अच्छे तरीके से पानी से दो तीन बार धो लेना है ताकि से इनमें जो भी स्टार्च है वो निकल जाए। अच्छी तरीके से वॉश कर लें। इस पानी को आप पेड़ों में डालें, फेंकें नहीं, ये पेड़ों के लिए बहुत ही अच्छा होता है पानी। अब यहाँ पर ये जो आलू के लच्छे हैं इन्हें मैंने निकाल लिया छलनी में और अच्छी तरीके से इन्हें निचोड़ लिया था। इनमें बिल्कुल पानी नहीं है। ध्यान रखें कि अच्छे से निचोड़ लें, पानी ज़्यादा इनमें नहीं होना चाहिए। अब इन्हें बोल में डाल दिया है और मैं इसमें डाल रही हूँ अरारोट। अरारोट डालने से जो टिक्की हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगी। यहाँ पर मैंने इसमें तीन चम्मच अरारोट डाल दिया है। आप अरारोट की जगह चावल का आटा या कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसमें नमक डाल दिया, लगभग आधा चम्मच के करीब। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमने अरारोट को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब आपको इसकी टिक्की कैसे तैयार करनी है वो बताती हूँ। देखिए इस तरीके से थोड़ा सा ये हम लच्छे हाथों में लेंगे और इस तरह हाथों से इन्हें दबा देंगे। ये देखिए हाथ पर ऐसे ही थोड़ा सा दबाकर आपको ये टिक्की बना लेनी है। लच्छे निकल रहे हैं इधर उधर तो उससे कोई परेशानी नहीं है, बहुत ही बढ़िया टिक्की बनेगी। अब ये यहाँ पर एक पैन में ऑयल मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था और इसमें ये टिक्की डाल दी। बस थोड़े से लच्छे हाथों में लें और इस तरह दबा कर बनाएँ। ये देखिए बहुत ही अच्छी टिक्की तैयार होंगी। अब गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखेंगे और इन्हें हम सेक कर तैयार करेंगे। ये देखिए ऊपर से इनका कलर चेंज हो गया है तो मैं इन्हें पलट रही हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छा लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती हैं ये टिक्कियाँ। नॉर्मली आप जो उबले आलू की टिक्की बनाते हैं उनसे ज़्यादा क्रिस्पी होती हैं ये और बहुत ही जल्दी बन जाती हैं, कोई टाइम नहीं लगता, फटाफट से बन के तैयार हो जाती हैं। अब इन्हें अलट पलट कर बहुत ही अच्छे तरीके से डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक सेक कर तैयार कर लें। ये देखिए कलर बहुत ही अच्छा आ गया है, टिक्की बहुत ही क्रिस्पी हो चुकी हैं। तो बस इन्हें निकाल लेते हैं। ये देखिए दो आलू से हमने चार टिक्की बनाकर तैयार करी हैं जो कि दो जनों के लिए काफ़ी हैं। तो चलिए अब इन्हें सर्व करेंगे और आपको दिखाऊंगी टिक्की कितनी ज़्यादा करारी बनी है। देखिए दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से सिक चुकी हैं। तो अब हम इन्हें सर्व कर रहे हैं एकदम ठेले वाले स्टाइल में। तो ये मैंने एक दोना लिया है, बहुत ही क्रिस्पी करारी टिक्की को इसमें तोड़ के रख दिया है। अब इसके ऊपर हम खट्टी मीठी इमली की चटनी डाल रहे हैं और थोड़ा सा दही डालेंगे। दही को बिलो के डालेंगे और ताज़ा दही है, और थोड़ी सी हम हरे धनिया की चटनी डालेंगे। अगर आपको बिना इमली के इंस्टेंट खट्टी मीठी चटनी की recipe जाननी है तो मुझे कमेंट करके बताएं, मैं आपके साथ वीडियो ज़रूर शेयर करूंगी। अब ये मैंने थोड़ा सा काला नमक डाल दिया है, थोड़ा सा डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हम भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डाल देंगे। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी हमारी आलू टिक्की चाट हो गई है बनकर तैयार। तो आप भी इसी तरह ये चाट अपने घर ज़रूर बनाएं। आपको कौन सा टिप ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर मेरे वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगली वीडियो।